हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rojgar with Pramod YouTube channel में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग फिर से Agniveer भर्ती परीक्षा का प्रैक्टिस सेट करेंगे। और दोस्तों यह जो प्रैक्टिस सेट है, यह प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच है। यह प्रैक्टिस सेट नंबर कितना है दोस्तों? यह प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच है और इसके पहले चार प्रैक्टिस सेट हम कर चुके हैं और जो लोग नहीं देख पाए हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से देखिए और इसको आप लोग करिए। ठीक है दोस्तों, तो आइए दोस्तों, जब सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियो डेली लाता रहता हूँ प्रैक्टिस सेट का, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। दोस्तों आप अपने पास एक पेन और एक कॉपी लेकर बैठिए, जिससे आप हर एक प्रश्न का आप आंसर कॉपी पेन में कॉपी में नोट करिए। और अगर आपके पास कॉपी पेन नहीं है इस समय तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर और उसका आंसर ज़रूर लिखिए। और अंत में हमें यह बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन सही है। दोस्तों इसमें टोटल के टोटल तीस प्रश्न हैं। टोटल तीस प्रश्न है। तीस प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर किया है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा ज़रूर। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है। पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, तीन नल आर एस टी एक टंकी को क्रमशः नब्बे, सौ तथा एक सौ अस्सी मिनटों में भर सकते हैं। यदि इन सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने मिनटों में भर जाएगी? नल पाइप और टंकी का सवाल है क्वेश्चन। सो पाइप और टंकी का यह है, पाइप और टंकी का यह सवाल है। तो आप लोग इसका आंसर बताइए, कौन सा आंसर सही है इसका। देखिए दोस्तों इसको लगाने का तरीका क्या होता है आप एक बार समझ लीजिए। देखिए नब्बे, सौ और एक सौ अस्सी का लघुत्तम निकालेंगे। सबसे पहले क्या निकालेंगे आप, नब्बे, सौ, एक सौ अस्सी का। तो यहाँ पर इसका लघुत्तम लिखा जाएगा और जो यह लघुत्तम आएगा यह टंकी का क्षमता होगा। तो नब्बे, सौ, एक सौ अस्सी का लघुत्तम कितना आएगा, नब्बे, सौ, एक सौ अस्सी का लघुत्तम। लघुत्तम कैसे निकालते देखिए, न सभी में दस मिल रहा है, सभी में दस मिल रहा है, दस तो होगा करेगा लघुत्तम। लघुत्तम निकालने का तरीका समझिए, सभी में नब्बे में भी दस है, सौ में भी दस है और एक सौ अस्सी में भी दस है, तो दस तो लघुत्तम सब में है तो, तो होगा करेगा। और क्या नब्बे में क्या है, नौ हो जाएगा, नौ बच रहा है अभी। और दस दहिया में सौ होता है तो इसमें भी, इसमें तो अभी दस बचा है और यहाँ पर अट्ठारह गुणे दस होगा ना एक सौ अस्सी का, दस तो लिखा जा चुका है, अट्ठारह बचा, अट्ठारह में नौ लिख लिया गया है, अभी दो बचा और यहाँ से दस बचा है, यानी दस में क्या है, दो है है, तो यहाँ से इसका लघुत्तम ये दस, दस भी हो जाएगा। ये दस गुणे दस और गुणे नौ, यानी यह टोटल नौ सौ हो जाएगा, यानी इसका लघुत्तम क्या हो जाएगा, नौ सौ। नब्बे से जब नौ सौ में भाग देंगे, नब्बे से नौ सौ में भाग देंगे तो यहाँ पर जो लिखा जाएगा वह देखिए, यह आर है, यह एस है और यह टी है, तो यह आर का क्षमता होगा, भरने का दर होगा। तो नब्बे से जब नौ सौ में भाग देंगे दस बढ़ जाएगा, यानी आर का दर किस रेट से भर रहा है, हर एक मिनट में दस लीटर पानी भर रहा है। दस, इसके बाद सौ से भाग दीजिए नौ सौ में तो यह नौ बढ़ जाएगा, यानी यस हर एक मिनट में नौ लीटर पानी भर रहा है। फिर एक सौ अस्सी से नौ में भाग देंगे, एक सौ अस्सी में, एक सौ अस्सी से नौ सौ में भाग दीजिएगा तो पाँच बार जाएगा, यानी टी का टी किस दर से पानी भरता है, हर एक मिनट में पाँच लीटर। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर पूछा है यहाँ पर सभी टंकी को एक साथ खोल दिया जाए तो कितने मिनट में टंकी भर जाएगी। सब टंकी के एक साथ जब खोलेंगे तो उनका तब एक मिनट में कितना पानी सब टोटल डालेगा, सबको जोड़े देंगे, नौ पाँच चौदह दस चौबीस, नौ पाँच चौदह और दस चौबीस, यानी नौ सौ बटे चौबीस। अब भाग दीजिए यहाँ पर यहाँ से भाग दीजिए, चौबीस से नौ सौ भाग देंगे अगर तो कितना बार जाएगा, छोड़ करिए काट कर इसको, तीन से काटेंगे तो कितना बार जाएगा, तीन आठ चौबीस हो जाएगा और तीन तिया नौ, तीन सौ बटे आठ होगा। आठ से भाग देंगे तीन सौ में तो आठ त्रिक चौबीस, यानी शुरू में तीन से स्टार्ट हो रहा है। अगर पूरा भाग नहीं देते हैं तब पर भी इसका आंसर आप, आप कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन पूरा भाग दीजिए। तीन आठ चौबीस बचेगा, चौबीस छः तीस होता है, छः बचेगा साठ जाएगा। उसके बाद आठ सात छप्पन, छप्पन चार साठ, चार बचेगा, दशमलव लगाएंगे जीरो हो जाएगा। आठ पंचे चालीस, यानी <clears throat> इसका जो इसका आंसर क्या आएगा, साढ़े सैंतीस, साढ़े सैंतीस मिनट। तो साढ़े सैंतीस मिनट किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है। ठीक है दोस्तों, समझ गए। चलिए अगला प्रश्न, किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके अंकित मूल्य का नब्बे परसेंट है। अंकित मूल्य पर एक परसेंट छूट देने के पश्चात लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए सीपी और एमपी की बात कर रहा है। सीपी और एमपी का रेशियो इसमें कहा रहा है कि क्रय मूल्य यानी सीपी उसके अंकित मूल्य का नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट है। नाइन्टी परसेंट यानी नब्बे परसेंट का मतलब क्या होता है, नब्बे परसेंट का मतलब होता है कटेगा जीरो, नौ बटे दस। हर में जो वैल्यू है जिसके सापेक्ष बात करते हैं उसका मान होता है। तो अंकित मूल्य का, अंकित मूल्य के सापेक्ष बात किया जा रहा है, यानी दस अंकित मूल्य है, तो इसका सीपी क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं। करा अंकित मूल्य पर यदि एक परसेंट छूट देना दें तो लाभ परसेंट क्या होगा। दोस्तों आप अनुपात में जीरो बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, इस पर अनुपात में कोई परिवर्तन नहीं होगा। आप इसमें एक जीरो बढ़ा लीजिए, यहाँ बढ़ाएंगे तो यहाँ भी बढ़ाना पड़ेगा, ठीक। तो इससे अनुपात में किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब कहा है कि अंकित मूल्य पर एक परसेंट छूट के पश्चात लाभ क्या होगा, यानी सौ पर एक परसेंट छूट देते हैं एक परसेंट छूट देंगे तो बिकेगा कितना में, निन्यानवे रुपये में बिकेगा, इससे कटेगा, यानी इसका एस पी क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस इसका निन्यानवे हो जाएगा। नब्बे का सामान निन्यानवे में बिक रहा है, नब्बे का सामान निन्यानवे में बिक रहा है तो लाभ कितना होगा, नौ रुपये का लाभ होगा किस पर, नब्बे पर गुणे सौ, जीरो जीरो कटेगा, नौ से नौ कट जाएगा, यानी दस परसेंट का लाभ होगा। तो दस परसेंट किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर यह है, एक व्यक्ति किस अनुपात में ग्यारह दशमलव एक जीरो प्रति किलोग्राम वाली दाल को पंद्रह रुपये बीस पैसे, पंद्रह दशमलव बीस बीस दो जीरो प्रति किलोग्राम वाली दाल के साथ मिलाए ताकि मिश्रण की कीमत तेरह दशमलव दो जीरो प्रति किलोग्राम हो जाए। यह मिश्रण का सवाल है दोस्तों, यह मिश्रण का सवाल है। मिश्रण में क्या होता है, जो एक वैल्यू यहाँ पर रहेगी, एक वैल्यू यहाँ पर, और इन दोनों दोनों को मिलाने के बाद यहाँ पर एक मिश्रण तैयार होगा, ठीक। और ये जो मिश्रण होगा एक से बड़ा होगा तो एक से छोटा होगा, ठीक है दोस्तों। देखिए ग्यारह दशमलव एक जीरो और पंद्रह दशमलव दो जीरो, दो कीमत वाली दाल है, दो तरीके के तरह के दाल हैं, और जब मिलाया जा रहा है इसको तो इसका अब जो कीमत बन रहा है वह तेरह दशमलव दो जीरो बन रहा है। तो वही पूछा किस दोनों के मिलाए मिलाने की बात कर रहा है, किस अनुपात मिलाने मिलाया जाए, तो देख लीजिए यहाँ पर किस अनुपात में मिलाया जाएगा। देखिए ग्यारह दशमलव एक जीरो और तेरह दशमलव दो जीरो का अंतर निकाल दीजिए, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ग्यारह दो तेरह, यानी और बीस में से दस गया दस, यहाँ से ग्यारह दो तेरह, दो दशमलव दस होगा, और यहाँ से घटाएंगे तो तेरह दो पंद्रह होगा, दो हो जाएगा, ठीक। दशमलव हटेगा तो यहाँ दो जीरो बढ़ जाएगा, इससे काटेंगे छोट करेंगे, यानी यह इसका अनुपात आ रहा है बीस अनुपात इक्कीस, बीस अनुपात इक्कीस, तो बीस अनुपात इक्कीस ऑप्शन नंबर डी में है, तो इस प्रश्न का डी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, बारह संख्याओं का औसत पंद्रह है। यदि एक संख्या इकतालीस को भी शामिल कर लिया जाए तो तेरह संख्याओं का औसत क्या होगा? बारह संख्याओं का औसत पंद्रह है। देखिए औसत बराबर होता क्या है दोस्तों? औसत बराबर होता है कुल पदों का योग, कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या, यही होता है औसत बराबर। अगर आप योग निकालेंगे, योग निकालना चाहेंगे तो इसके बटे करेंगे, देखिए तिर्यक गुणा कर देंगे, इसका इधर कर देंगे, यानी औसत गुणे संख्या जो होगा टोटल संख्या, उसका अगर गुणा करेंगे, औसत और टोटल संख्या का गुणा करेंगे तो योग निकल जाएगा। अब यहाँ पर आइए, इसी कंसेप्ट को लगाइए। संख्या पता है, औसत पता है, तो योग निकाल सकते हैं, औसत गुणे संख्या। तो योग यहाँ से, योग मतलब सम निकल जाएगा कहाँ से, पंद्रह बरहिया में एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी इसका योग होगा। यदि एक संख्या इकतालीस को भी शामिल कर लिया जाए, एक संख्या और है, यह कितने संख्या का है, यह बारह संख्याओं का औसत दिया था पंद्रह, ठीक है, तो इसका योग कितना निकल गया एक सौ अस्सी। एक संख्या और का राय मिला दिया गया जो इकतालीस है, इकतालीस मिलाने के बाद कितना हो गया, एक आठ चार बारह एक एक दो, दो सौ इक्कीस हो गया। अब संख्या एक और मिलाया गया है, पहले संख्या बारह था, अब कितना हो गया तेरह, यानी तेरह से भाग दे, दे देंगे इसमें हम, तेरह इक्यानवे तेरह, तेरह इक्यानवे तेरह, तेरह नौ बाईस, नौ हो, नौ बचेगा तो इक्यानवे हो जाएगा, तेरह सात इक्यानवे, तेरह सात इक्यानवे। तो इन तेरह संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा सत्रह। सत्रह किस ऑप्शन में है दोस्तों, सत्रह है ऑप्शन नंबर डी में, तो इसका डी उत्तर सही हो जाएगा। ठीक, अब आइए आगे बढ़ते हैं, इसी दौर में हम लोग पहुंच चुके हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर। हालांकि दोस्तों ये पच्चीस नहीं है, नंबरिंग से देखेंगे तो ये एक दो आप लोग देखिएगा, ये तीस प्रश्न टोटल हैं। हम लोग आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर कह रहा है कि छियानवे लीटर दूध बेचकर एक व्यक्ति को चौबीस लीटर दूध के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो उसका लाभ परसेंट क्या है? चौबीस लीटर दूध के क्रय मूल्य का बात किया गया यहाँ पर दोस्तों, क्रय मूल्य के। अगर एक लीटर, देखिए चौबीस लीटर दूध बेचकर, यानी वह खरीदा था चौबीस लीटर, चौबीस लीटर बेच रहा है, हर एक लीटर का दाम, एक लीटर का दाम अगर एक रुपया है तो छियानवे लीटर का दाम कितना होगा, छियानवे रुपया होगा। यानी वह छियानवे रुपया में दूध खरीदा था और चौबीस लीटर का दाम कितना होगा, चौबीस रुपया होगा। चौबीस रुपया में बेच रहा है, लाभ पर। ठीक, तो इसका लाभ परसेंट कितना हो जाएगा, इसको भाग देंगे, चौबीस से करने चौबीस, चौबीस चौको छियानवे, यानी एक बट्टे चार, और एक बट्टे चार का मतलब कितना होता है पच्चीस परसेंट, ऑप्शन नंबर सी। अब दोस्तों आइए आगे चलते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है। चलिए, यह प्रश्न क्या कह रहा है, एक व्यक्ति आठ महीने में अपनी आय का चौंसठ परसेंट बचाता है। यदि वह उतनी ही राशि चार महीने में बचाना चाहता है तो उसे अपनी मासिक बचत कितने प्रतिशत से बढ़ानी चाहिए। चौंसठ परसेंट का मतलब क्या है दोस्तों, चौंसठ परसेंट का मतलब क्या होता है, चौंसठ परसेंट ये होगा, चार से काटेंगे चार, सोलह चौको चौंसठ, पच्चीस चौका सौ। हम जानते हैं कि आय बराबर होता क्या है, आय बराबर क्या होता है, बचत प्लस खर्चा, बचत प्लस खर्चा। अगर टोटल उसका आय है पच्चीस, आय क्या है पच्चीस, बचाता कितना है सोलह रुपये, सोलह रुपये बचाता है, इसका मतलब नौ रुपया खर्चा करता है, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा। आगे लाइन में कहा है कि यदि वह उतनी ही राशि चार महीना में बचाना चाहता है, बचा कितना रहा है सोलह रुपया, सोलह रुपया चार महीना में बचाता है, बचा लें, तब उसके बच, मासिक बचत में कितने परसेंट की वृद्धि करनी चाहिए, कितना का वृद्धि किया करना चाहिए यहाँ पर, कितने परसेंट, तो करेंगे यहाँ पर सोलह बटे सोलह गुणे सौ, सोलह सोलह से कटेगा, कितना परसेंट वृद्धि सौ परसेंट, तो सौ परसेंट ऑप्शन नंबर सी में है, सी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न।
एक अट्ठारह किलोमीटर पर घंटा की गति से चलने वाली रेलगाड़ी एक बिजली के खंभे को पार करती है। यदि रेलगाड़ी की लंबाई 540 मीटर है तो रेलगाड़ी खंभे को पार करने में कितना समय लेती है? और समय किसमें बताना है? सेकंड में। यानी रेलगाड़ी का क्वेश्चन यह है। देखिए, जब रेलगाड़ी एक खंभे को पार करेगी, यह रेलगाड़ी है और यहाँ पर एक खंभा है, इस खंभे को पार करेगी तो दोस्तों इस खंभे की तो कोई लंबाई नहीं होगा, यानी जो लंबाई होगा केवल और केवल रेलगाड़ी का होगा, ठीक है। और हम जानते हैं समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, बस इसी पे लगा देना है। तो दूरी कितना हो जाएगा यहाँ पर 540, 540 बटे चाल कितना है 18, चाल क्या है 18। देखिए ये 540 मीटर है, यूनिट सबका समान होना चाहिए, यह मीटर है, अब 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो आप 18 को मीटर पर सेकंड में बदलेंगे। तो यहाँ पर समझने का प्रयास करिएगा, एक सिस्टम है पाँच बटे अट्ठारह, अब ये कहाँ से आया कैसे आया इसका आप इस पर विचार नहीं करना है, ठीक। यहाँ पर आप सिर्फ समझिए, मीटर यहाँ पर एक किलोमीटर प्रति सेकंड और एक है मीटर पर सेकंड। अगर किलोमीटर ज़्यादा होता है मीटर कम होता है। अगर किलोमीटर से आप मीटर में जाएंगे यानी ज़्यादा से कम में जाएंगे तो कम वाला ऊपर यानी पाँच ऊपर, और कम से ज़्यादा में जाएंगे तो ज़्यादा वाला ऊपर यानी अट्ठारह ऊपर होगा। बात समझ रहे हैं ना? चलिए, तो इसी प्रकार यहाँ पर समझिए, यहाँ से क्या है किलोमीटर से मीटर में जाना है यानी ज़्यादा से कम में जाना है तो कम वाला ऊपर, यानी ये क्या हो जाएगा पाँच बटे अट्ठारह, पाँच बटे अट्ठारह होगा तो अट्ठारह चलेगा ऊपर, यहाँ से अट्ठारह कट जाएगा और पाँच से भाग देंगे तो पाँच इक्यानवे पाँच अट्ठे चालीस, यानी कितना सेकंड हो जाएगा एक सौ आठ सेकंड। तो एक सौ आठ सेकंड किस विकल्प में है? ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। और अगला प्रश्न आइए, वह धनराशि क्या है जो दो वर्षों में सोलह परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगी? अब यहाँ पर क्या है देखिए, दो वर्ष की बात कहा गया है, दो वर्ष के लिए बोला गया है, ठीक, और यह मिश्रधन दिया गया है। सोलह परसेंट का मतलब क्या होता है, चार चौका सोलह, चार परसेंट का मान होता है एक बट्टे, देखिए चार परसेंट का मान कितना होता है, चार परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे पच्चीस, तो चार गुना है तो चार बट्टे पच्चीस हो जाएगा, या चार बट्टे पच्चीस हो जाएगा। यानी सीपी अगर, अरे सॉरी, इसमें मूलधन अगर पच्चीस है तो इसका मिश्रधन कितना हो जाएगा, उनतीस। दो साल के लिए बोला गया है तो एक बार और लिख देंगे, ठीक, यह हो जाएगा छः सौ पच्चीस। यहाँ से गुणा करेंगे तो उनतीस गुणे उनतीस लिख लीजिए, उनतीस गुणे उनतीस, उनतीस गुणे उनतीस का मान दिया है इतना, यानी हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं यहाँ पर बीस आठ, बीस एक आठ है, बीस एक आठ चार जीरो बटे उनतीस गुणे उनतीस, ठीक। और निकालना किसका है मान, 625 का 625 से गुणा कर देंगे यहाँ पर, बस। इसी को दोस्तों हल कर दीजिए। हल करने के बाद जो भी उत्तर आ रहा है आप लोग कमेंट करिएगा, कमेंट करके बताइए क्या कौन सा विकल्प आ रहा है उत्तर, यानी कि इसका आंसर कितना आ रहा है, ठीक है। अगर आप इसको जब हल करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वह आ जाएगा एक लाख पचास हज़ार, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है दोस्तों। चलिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा हल करके। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहाँ से स्टार्ट होता है दोस्तों रीजनिंग। सीता को इंगित करके, सीता यहाँ पर है, सीता को इंगित करते करके गणेश कहता है, ये गणेश है, गणेश कहता है मैं अपनी दादी या नानी, यहाँ पर दादा होगा, यहाँ पर, यहाँ पर माता होगा या, और यहाँ पर ऊपर जाएंगे यहाँ पर तब दादा या दादी या नानी होगा। मैं अपने दादी या नानी की इकलौती बेटी, इसकी इकलौती बेटी यहाँ पर है, या तो यही हो सकती है या तो कोई और होगी, है ना। इकलौती बेटी का बेटा हूँ, यानी इसका बेटा हूँ, मान लीजिए यही है, तो इसका यह बेटा है, ठीक है। तो गणेश सीता से कैसे संबंधित है? क्या इसका, इसमें से किसी का सीता के साथ संबंध दिखाया गया है इसका किसी के साथ? तो सीता के साथ संबंध तो नहीं दिखाया गया है। तो गणेश कैसे, गणेश का संबंध सीता के साथ कैसे बता सकते हैं? कुछ कह सकते हैं? नहीं बता सकते हैं। तो इसका कोई संबंध नहीं होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा।
अगला प्रश्न है, विषम बताना इसमें। यहाँ पर देखिए टी का बीस, एच का आठ है, आर का अट्ठारह, जे का दस है, पी का पंद्रह, एल का बा, एल का ग्यारह है। और देखिए पी का होता क्या है, सोलह होता है। पी का कोड, कोड क्या होता है, सोलह, और एल का क्या होता है, बारह होता है। तो ये गलत है ना, यही विषम है, यानी यही विषम है। इसका मतलब सी आप सी जो है वह अलग है। अब सी किस ऑप्शन में लिखा गया है, ऑप्शन नंबर ए में, तो इस प्रश्न का ए उत्तर सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पर आइए, यह ऊपर था नीचे हो गया, डबल हो गया, यह इधर था इधर था, इस बार इधर हो जाएगा, ये जो गोला है इधर हो जाएगा, ठीक है। तो इधर हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि इसमें तो यह है ऐसा ए वाला ए फिगर में है, तो ए फिगर किस में दिया गया है, सी में, तो इसका सी उत्तर सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आइए, क्या कह रहा है, यहाँ पर ऐसे मुड़ रहा है सब, ऐसे मुड़ता जा रहा है ऐसे, लेकिन इसको ऐसे जब मोड़ेंगे तो ऐसे मुड़ेगा ना इधर ऐसे, तो यही यह ऐसे मोड़ दिया गया है, तो यही इसका यही जो फिगर है अलग है, तो डी नंबर अलग है, तो डी किस में है, डी है डी में, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह से संबंधित नहीं है? नाखून, बाल, मुहासे, पैर का अंगूठा, यह सभी के सभी मानव शरीर में पाए जाते हैं, लेकिन यह एक निकलता है, समझ लीजिए बीमारी है, तो मुहासा इसका सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सी किस में दिया है दोस्तों, सी है बी में, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। ठीक, कांच पारदर्शी है तो लकड़ी क्या होता है, अपारदर्शी होता है। प्लस का अर्थ भाग और गुणा का अर्थ प्लस है, तो इसका मान बताना है। प्लस का अर्थ क्या है दोस्तों, प्लस का अर्थ भाग, यहाँ पर भाग हो जाएगा, यहाँ पर भाग हो जाएगा, और गुणा का अर्थ क्या है, प्लस है। बस इसको हल कर दीजिए। छः से भाग देंगे, छत्तीस में छः बार जाएगा, छः भागा छः यानी यहाँ पर यहाँ से एक हो जाएगा, एक हो जाएगा, और एक प्लस बारह करेंगे तो बारह और एक तेरह, तेरह ऑप्शन किस में है, बी में, तो बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, यहाँ पर कह रहा है कि सोलह से अट्ठारह हुआ, सोलह दो अट्ठारह, चार बाईस, दो चौबीस, चार अट्ठाईस, दो तीस, चार चौंतीस, तो चौंतीस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। चलिए यहाँ पर आ गया है जीएस का क्वेश्चन आ गया दोस्तों, तो जीएस का क्वेश्चन आ गया है, आप लोग इसका आंसर बताने का प्रयास करिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया है कि वैट को विस्तृत रूप में लिखा जाता है, यानी वैट का फुल फॉर्म क्या है? वैल्यू एडेड टैक्स। क्या है दोस्तों? वैल्यू एडेड टैक्स, यानी ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो दोस्तों चित्तौड़ में विजय स्तंभ को बनवाने वाले हैं राणा कुंभा, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह नारा किसने दिया था? तो दोस्तों यह नारा दिया था बाल गंगाधर तिलक, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को हिंदू स्वराज, हिंदू राष्ट्रवाद का पिता भी कहा जाता है, इस बात को भी आप लोग याद रखेंगे। और अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इन्होंने गणेश महोत्सव और शिवाजी महोत्सव की शुरुआत किया था, इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा। और इसी के साथ अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य क्या है? तो राजस्थान है। सिटीजन एंड सोसाइटी नामक किताब के लेखक कौन हैं? हामिद अंसारी, हामिद अंसारी, यानी ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रिया की मुद्रा क्या है? ऑस्ट्रिया की मुद्रा क्या है? तो दोस्तों ऑस्ट्रिया की मुद्रा है सीलिंग, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? आप लोग बताइए कमेंट में, ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? अगला प्रश्न है, श्वसन के लिए समुद्री गोताखोर निम्नलिखित मिश्रण का प्रयोग करते हैं। श्वसन के लिए जब समुद्र गोताखोर जब जाते हैं तो वह श्वसन के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो ऑक्सीजन का यूज होवे करता है, लेकिन ऑक्सीजन के साथ क्या मिलाते हैं? ऑक्सीजन के साथ क्या मिलाते हैं? हीलियम, यानी ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सीजन और हीलियम का मिश्रण होता है। गोताखोर अपने सिलेंडर में क्या क्या भरते हैं? ऑक्सीजन और हीलियम।
यहाँ पर बताना अगला अगला जो फिगर होगा वह क्या होगा। देखिए यहाँ पर देखिए ये जो छोटा सा त्रिभुज है यह बीच वाले में है, उसके बाद नीचे वाले में आ गया, शुरू में आ गया, फिर ऊपर चला गया लास्ट में, फिर बीच में आया, शुरू में आया, फिर नीचे वाले में आएगा लास्ट में। तो नीचे वाले में लास्ट में किसमें है, इसमें तो नहीं है, इसमें भी, इसमें है और इसमें, इसमें तो नहीं है, तो नहीं होगा, नहीं इसमें भी है, इसमें भी है। लेकिन देखिए दोस्तों अंतर क्या है, तीर का जो मुंह है इधर है, जो फिगर बना ऐसे बना, इधर इधर मुंह है ऐसे है, है ना, तो ऐसे किसमें है, तो इसमें तो नहीं है, इसमें भी नहीं है, तो किसमें है, सिर्फ और सिर्फ ए ऑप्शन में है। तो ए ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। ए इसका जो वी का कोड होता है वह बाईस होता है, बाईस से इक्कीस हुआ यानी एक कम, एक कम हो गया। ई का पाँच, डी का चार, यानी एक एक कम हो जा रहा है, तो एक एक कम हो जा रहा है। तो यहाँ भी देखिए यू का इक्कीस होता है तो एक कम करेंगे बीस, यानी यह नहीं ऑप्शन होगा, यह भी नहीं होगा। अब इन्हीं दोनों में से एक सही है। इसके बाद आर का अट्ठारह होता है, एक कम सत्रह, सत्रह किसका होता है, क्यू का, यानी इस टी के बाद क्यू आएगा तो यह भी नहीं होगा, एक ही ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर देखिए एल ए एम पी कैसे क्या लिखा गया है, एल शुरू में था तीसरे स्थान पर हो गया, यानी पहले स्थान पर जो है तीसरे स्थान पर आएगा, यानी एम तीसरे स्थान पर आएगा, यानी इसमें भी तीसरा स्थान पर नहीं है, इसमें भी तीसरा स्थान पर नहीं है। अब बचा दो ऑप्शन, इसी में से एक ऑप्शन सही है। ए दूसरे पर था, दूसरे पर था, तो ए भी अभी दूसरे पर रहेगा ही। एम तीसरे पर था, चौथे पर हो गया, एल तीसरे पर है, चौथे पर हो जाएगा, यानी ये सबसे लास्ट में क्या आएगा, एल आएगा, तो इसमें तो नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, तो सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए महिलाएं उद्यमी और इंजीनियर। देखिए महिलाएं उद्यमी भी हो सकती हैं और इंजीनियर भी हो सकती हैं, यानी तीनों हो सकते हैं, मिल मिल सकते हैं, तो ऐसे ही ऑप्शन नंबर ए सही है। और अड़तालीस नंबर क्वेश्चन में क्या है, देखिए त्रिभुज से तीन भुजा से चार भुजा, पांच भुजा, इसके बाद छः भुजा, तो छः भुजा तो इसमें तो नहीं है, इसमें भी नहीं है, यानी यही दोनों सही होगा। एक पाही था, दो पाही था, इधर तीन पाही, इस बार चार पाही, और किधर होगा फिगर के लेफ्ट साइड में, तो ये तो राइट साइड में तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, उनचास नंबर क्वेश्चन आपके सामने। यहाँ पर क्या है, ये जो ऐसे है इसको ऐसे घुमा कर घुमा दिया गया तो ऐसे हो गया है, ठीक है, उसके ऊपर निकाल दिया गया है या फिर ऐसे एक कम करेंगे, यहाँ पर घुमाएंगे ऐसे तो ये वाला फिर इधर इधर जाएगा, तो फिर यहाँ पर ऐसे हो गया। और बीच में इसके अंदर जो है एक एक लाइन बढ़ाया जा रहा है। यहाँ पर तीन लाइन हो गया, अब फिर बार चार लाइन होगा, तो चार लाइन होगा तो फिर एक बार इसको जब ऐसे घुमाएंगे तो ये वाला ऊपर जाएगा और यहाँ पर ऐसे होगा और यहाँ पर ऐसे होगा, तो यहाँ पर ऐसे होगा। तो किस में मिल रहा है, बी में मिल रहा है, तो बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम लोग अंतिम क्वेश्चन पर। क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, ध्यान से समझेंगे। इसमें क्या है, पहले देखिए ये हल्का हल्का इसको मोड़ा जा रहा है, तो हल्का हल्का मोड़ा जा रहा है तो मुड़ेगा तो वाला ऐसे है, तो थोड़ा सा ऐसे इधर इधर आएगा मुड़कर थोड़ा सा ऐसे, तो ये तो होगा नहीं, ये ज़्यादा मुड़ गया तो होगा नहीं, ये भी ज़्यादा मुड़ गया ये भी नहीं होगा। अब बचा कौन सा ऑप्शन, सी, बी बचा। इसके बीच में जो पाही खींचा गया है चिन्हा, उसको भी गिन सकते हैं। यहाँ पर दो है, इसमें चार है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः है, इस बार आठ होगा, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों यह था तीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट हम लोग किए हैं। आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने तीस में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं, तीस में से कितना क्वेश्चन आपका सही है। फिर दोस्तों अगले को अगले जो है वीडियो में हम लोग अगला प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।